Hello everyone, welcome back to my channel. So आइए आज की इस वीडियो में हम किसी भी आकार के khet ka kshetrafal निकालने के लिए सीखने वाले हैं। ओके, यदि हमारे खेत का आकार वर्गाकार या आयताकार होता है तो हम उस उसका क्षेत्रफल ईजिली निकाल लेते हैं, लेकिन ये जो हमारा जो डायग्राम आपको दिख रहा है इसमें देखिए किसी भी आ, किसी भी भुजा का जो है मान समान नहीं है, वैल्यू समान नहीं है। ओके, ये एक samlamb chaturbhuj टाइप का हमारा आकार है। ओके, तो आइए इसका हम किस प्रकार निकालेंगे क्षेत्रफल वो हम समझते हैं। ओके, अब देखिए इसे हम दो टाइप से निकाल सकते हैं। ओके, तो फर्स्ट टाइप जो हम निकालेंगे, फर्स्ट टाइप में आपका जो एक्यूरेट वैल्यू नहीं आएगा, ठीक है, लेकिन सेकंड टाइप में क्या है, एक्यूरेट वैल्यू आपका देगा, ठीक है। तो हम पहले फर्स्ट टाइप यहाँ पे हम देख लेते हैं किस प्रकार हम इसे निकालेंगे। ओके, तो आइए देखते हैं इसका फर्स्ट टाइप। तो आइए फर्स्ट मेथड से पहले हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ए बी सी डी ये हमारा क्या है, एक चतुर्भुज है। ओके ओके, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखेंगे चतुर्भुज, चतुर्भुज ए बी सी डी में, ओके, ए बी सी डी है ना, तो khet ka kshetrafal, khet ka kshetrafal इसे हम कैसे निकालेंगे। देखिए आपको करना क्या है, इसके आमने सामने कोई आमने सामने की भुजा को क्या करना है, ऐड करना है, जोड़ना है और दो से डिवाइड करना है। तो 45 प्लस 40 अपॉन टू, ओके, फिर क्या करना है, गुना का गुना का साइन लेना है, फिर इसके आमने सामने को भुजा को क्या करना है, ऐड करके दो से क्या करना है, डिवाइड कर देना है। तो क्या हो जाएगा, thirty plus forty three upon two. Okay, अब इसे यहाँ पे इसका सॉल्यूशन अप करो, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन आइए करते हैं। तो 45 प्लस 40 कितना होता है भाई, ये आपका 85 होता है। तो 85 अपॉन टू गुना 30 प्लस 43 कितना होता है, 30, ये होता है आपका 73 अपॉन टू। ओके, इसका और सॉल्यूशन यहाँ पे हम करते हैं। ओके, तो ये आपका आता है 42.5 गुना 36.5। जब इसे हम और मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका आएगा 1551.25 स्क्वायर फीट, ये आपका आ रहा है इसका, ठीक है। ओके, ये क्या आ रहा है, इसका क्षेत्रफल आ रहा है। ये फर्स्ट मेथड से हम लोग निकाले हैं, ठीक है। फर्स्ट मेथड से इतना आया, ये आप याद रखिएगा। ओके, अब सेकंड मेथड से आइए हम लोग निकालते हैं और दोनों में अंतर देखेंगे, अंतर कितना है, ठीक है। तो ये आपका एक्यूरेट वैल्यू नहीं देता है। अब हम चलते हैं सेकंड मेथड में। ओके, अब देखिए सेकंड मेथड बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, इसके विकर्ण को हम यहाँ पे मिला देते हैं। ओके, इसके विकर्ण को क्या करेंगे, यहाँ पे हम मिला देंगे। ओके, अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एंगल ए, कोण ए जो है 90 डिग्री है, इसके मतलब कि यहाँ पे ट्राइंगल जो है हमारा ट्राइंगल ए बी डी, ये क्या है भाई, एक ए बी डी एक समकोण त्रिभुज है। कौन सा त्रिभुज है? समकोण त्रिभुज है, क्योंकि इसका एक एंगल क्या है, 90 डिग्री है, समकोण त्रिभुज है। ओके, समकोण त्रिभुज है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसी में हम लोग क्या करेंगे, समकोण त्रिभुज है तो इसका हम पाइथागोरस प्रमेय से हम लोग बी डी का मान निकाल लेंगे। बी डी क्या है हमारा, कर्ण है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम निकालेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, यहाँ पे हम लिख देंगे, ओके, पाइथागोरस प्रमेय से, प्रमेय से पाइथागोरस प्रमेय से जब इसे हम हल करेंगे तो ये आपका B D, B D square equal to क्या हो जाएगा आपका, ए बी का square plus B D, A D का स्क्वायर, ए डी का स्क्वायर, ओके, यानी कि इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर इक्वल टू इसका स्क्वायर हमें मिल जाना चाहिए पाइथागोरस प्रमेय के हिसाब से, ठीक है, क्योंकि पाइथागोरस क्या प्रमेय क्या गलत कहता है कि कर्ण का स्क्वायर बाकी दो भुजा के वर्ग के स्क्वायर के बराबर होता है, ठीक है। तो आइए अब हम यहाँ पे इसका हम सोल्यूशन करते हैं। तो ए बी बराबर क्या है हमारा, ए बी बराबर है फोर्टी, तो फोर्टी का square plus plus A D क्या है थर्टी, तो थर्टी का स्क्वायर, ओके। तो इस प्रकार हमारा बी डी निकल के क्या आएगा, तो आइए इसका हम करते हैं। तो ये आपका आ जाता है sixteen hundred plus nine hundred, okay. जब इसका हम करेंगे तो ये आता है thirty, twenty five hundred, okay. तो ये तो आ गया आपका बी डी स्क्वायर बराबर, ये क्या आ रहा है आपका बी डी स्क्वायर बराबर, तो बी डी बराबर क्या हो जाएगा, बी डी का बी डी बराबर अंडर रूट इस पर यहाँ पे आ जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड जब इसका हम स्क्वायर रूट हटाएंगे तो ये आपका आ जाता है फिफ्टी, ओके, फिफ्टी आता है, ठीक है, यानी कि फिफ्टी फीट, पचास फीट ये आपका आ रहा है, ओके। अब यहाँ पे बी डी का मान आप निकाल लिए कितना आया पचास, तो आप यहाँ पे आप लिख दो पचास, ओके। यहाँ पे हम लिख देते हैं कि भाई कितना आया, पचास आया, ओके। अब हम आगे देखते हैं अगला, अगला क्या प्रोसेस हमें करना होगा। अब आपको करना क्या होगा, आपने बी डी निकाल लिया, ओके। अब आपको करना क्या होगा, ट्राइंगल, ये जो आपको ट्राइंगल दिख रहा है ए बी डी, इसका क्षेत्रफल निकालो, फिर ट्राइंगल बी सी डी इसका क्षेत्रफल निकालो, दोनों का क्षेत्रफल निकाल करके आप ऐड कर दो तो वो क्या हो जाएगा, आपके खेत का क्षेत्रफल निकल जाएगा, ओके। तो आइए अब यहाँ पे हम निकालते हैं क्षेत्रफल। पहले हम यहाँ पे लेंगे ट्राइंगल, ट्राइंगल हम लेते हैं ट्राइंगल ए बी डी पहले लेते हैं, ठीक है, ए बी डी ये वाला लेते हैं, ए बी डी, ठीक है। तो ए बी डी में, ए बी डी में क्या है, ये एक समकोण त्रिभुज है, ओके। अब यहाँ पर देखिए इसमें जो है हम हीरोन सूत्र लगाने वाले हैं, हीरोइन का सूत्र। ओके, तो उसमें से क्या है, पहले हम एस निकालते हैं। देखिए हीरोन सूत्र का जो फॉर्मूला होता है वो आपका होता है क्षेत्र, त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होता है हीरोन सूत्र के अनुसार वो होता है आपका अंडर रूट एस। अब एस क्या है, एस निकालने के लिए अभी हम आपको बताएंगे। एस आप अर्ध परिमिति आप कह सकते हैं त्रिभुज का होता है, ठीक है। S into S minus A into S minus B into S minus C. अब यहाँ ए बी सी, एस तो आपको समझ में आ गया कि एक अर्ध परिमिति होता है, एस कैसे निकालेंगे वो अभी हम बताएंगे। और इसमें से ए बी सी जो है वो जो है त्रिभुज का भुजा है, ओके, साइड है। ओके, अब आइए यहाँ पे हम निकालते हैं, पहले एस निकालेंगे। ओके, तो S equal to, S equal to होता है A plus B plus C, A B C क्या है, भुजा है, बटा दो। अब यहाँ पे देखिए इस त्रिभुज की बात हो रही है तो इसमें ए बड़ा, इसमें कौन कौन भुजा हो गया, एक ये भुजा हो गया, एक ये भुजा आ जाता है और एक ये भुजा हमारा आ जाता है, ठीक है। तो हम इन तीनों को ऐड करके दो से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। ओके, तो ये हो गया आपका thirty plus forty plus fifty upon two, ये आपका आ गया। ओके, अब यहाँ पे देखिए इससे हम जब ऐड करेंगे तो ये आपका आता है वन ट्वेंटी यानी एक सौ बीस अपॉन टू, तो डिवाइड करेंगे तो ये आपका आ जाता है सिक्सटी, ये आपका क्या आ रहा है सिक्सटी। अब यहाँ देखिए हमारा एस निकल के आ चुका है सिक्सटी। ओके, अब मैं, अब हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूला पे हम इसे पुट करेंगे, ये जो हमारा फॉर्मूला है क्षेत्रफल का। ओके, तो फॉर्मूला पे आइए हम पुट करते हैं। तो फॉर्मूला आपका क्या है, एस, तो एस बराबर क्या आ गया सिक्सटी, तो sixty into sixty minus A यानी sixty minus thirty. Okay, A B C क्या है, भुजा है, यानी ये तीनों क्या है, यही तीनों जो है S minus A S minus B into S minus C में जाएगा, ठीक है। तो आइए, तो इस प्रकार हो जाएगा आपका सिक्सटी माइनस थर्टी हो गया, तो फोर्टी अब ले लेते हैं, फिर सिक्सटी माइनस फिफ्टी। ओके, अब इसका हम सोल्यूशन यहाँ पे हम करते हैं, तो ये हमारा आ जाता है सिक्सटी इंटू थर्टी इंटू ये आ जाता है ट्वेंटी, ओके, फिर इंटू टेन, क्या आ गया टेन। आइए हम इसका आगे सॉल्यूशन करते हैं। तो ये आपका आ रहा है under root thirty six hundred, sorry thirty six पे फोर जीरो हो जाएगा, one two three four zero आ जाएगा। ओके, तो इस प्रकार हम इसका यहाँ पे हम ब्रेक करेंगे, इसका अंडर रूट ब्रेक करेंगे तो ये आ जाता है आपका सिक्स हंड्रेड स्क्वायर फीट। कितना आ जाता है सिक्स हंड्रेड स्क्वायर फीट ये आपका आ जाता है, ठीक है। ये आपका आ गया कौन सा त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये आपका आ गया है ए बी डी का क्षेत्रफल। इसी प्रकार अब हम लोग निकालेंगे त्रिभुज जो है इसका बी डी सी का क्षेत्रफल, बी डी सी का क्षेत्रफल निकालेंगे। ओके, तो वही आपका रूल अपनाना है। पहले आपको क्या करना है, इसका एस फाइंड करना है। ओके, चलिए अब हम इसका निकालते हैं, ठीक है, इस वाले ट्रायंगल का। तो आइए अब हम ट्रायंगल बी डी सी में हम लोग आए हैं, ठीक है, बी डी सी का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो पहले इसमें भी हमें क्या करना पड़ेगा, एस निकालना पड़ेगा। एस इक्वल टू क्या होता है, A plus B plus C upon two होता है, ठीक है। तो इसमें से ए क्या हो गया, ए आप को, कोई भी मान लो, ए किसी को भी मान लो, ठीक है। तो ये तीनों भुजा में से जिसको ए बी सी मानना है अपने अनुसार मान सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ए बराबर हम मान लेंगे फोर्टी फाइव, ओके, तो ये हो गया फोर्टी फाइव प्लस बी बराबर मान लेते हैं हम फिफ्टी, तो ये हम मान लिए फिफ्टी, किसी को भी मान सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। प्लस सी, सी बराबर क्या मान लेते हैं, फोर्टी थ्री मान लेते हैं, ठीक है। तो हम ले लेते हैं फोर्टी थ्री अपॉन टू। तो इसका हम सोल्यूशन करेंगे, इसे जब हम ऐड करेंगे तो ये आपका कितना आ रहा है भाई, ये आपका आ रहा है one thirty eight upon two आ रहा है। तो इसे हम डिवाइड करेंगे तो ये आएगा आपका सिक्सटी नाइन। तो एस बराबर क्या आ गया आपका, सिक्सटी नाइन आ गया, ठीक है। तो वही फॉर्मूला आपको अभी अपनाना है। कौन हीरोइन, हीरोइन फॉर्मूला क्या था हमारा, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर क्या फॉर्मूला था, under root S into S minus A into S minus B into S minus C, यही था हमारा। तो एस हमारा फाइंड हो चुका है, ठीक है। तो एस बराबर क्या आया, सिक्सटी नाइन, तो sixty nine, sixty nine into sixty nine minus sixty nine minus भुजा रख दो, ये जो आपका तीनों भुजा था इसको ए माना था, तो फोर्टी फाइव इंटू फिर सिक्सटी नाइन माइनस फिफ्टी, फिर sixty nine minus forty three, okay, ये आपका आ गया। आगे सोल्यूशन इसका हम करते हैं, तो इस प्रकार इसका आगे सब सोल्यूशन करेंगे तो ये आएगा सिक्सटी नाइन गुना sixty nine minus sixty nine minus forty five, ये आपका आता है ट्वेंटी फोर गुना सिक्सटी नाइन माइनस फिफ्टी, ये आता है आपका नाइनटीन गुना sixty nine minus forty three, ये आता है आपका ट्वेंटी सिक्स, ओके। तो इस प्रकार ये जब इन सभी को हम मल्टीप्लाई करेंगे, इन सभी अंकों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका आ रहा है eighty one, eighty, sixty four, okay. जब इसे हम ब्रेक करेंगे, इसका रूट हम ब्रेक करेंगे तो ये आपका आ रहा है nine zero four point four six eight nine square feet, okay. ये आ रहा है आपका स्क्वायर फीट, ये आपका आ रहा है ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल का आ रहा है क्षेत्रफल, ये आपका आ रहा है ट्रायंगल बी डी सी का, ओके। तो इस प्रकार बी डी सी का भी आ गया, ओके। तो टोटल क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, त्रिभुज का टोटल क्षेत्रफल, तो ट्रायंगल कुल क्षेत्रफल, तो कुल क्षेत्रफल बराबर ट्रायंगल, कौन कौन सा ट्रायंगल था, ए बी डी था, A B D, okay, A B D का क्षेत्रफल का क्षेत्रफल और फिर plus triangle B D C का, बी डी सी का क्षेत्रफल, इन दोनों को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। ओके, तो ए बी डी का कितना आया था, देखिए ए बी डी का हमारा आया था, देख लेते हैं, इस साइड हमने निकाला था। ओके, ए बी डी का आपका आया था, कितना आया था, सिक्स हंड्रेड स्क्वायर फीट आया था। ओके, कितना आया था, ए बी डी का आया था six hundred square feet. Okay, तो यहाँ पर लिख देंगे हम six hundred square feet plus B D का कितना आया, ये आपका आया है, ओके, क्या आया है, nine nine zero four point four six eight, okay, four six eight आया है। ओके, तो इन सभी को क्या करेंगे हम, ऐड कर देंगे। ठीक है, तो इन, इनको आप ऐड करो, तो ऐड करने पर ये कितना आ रहा है आपका, ऐड, ऐड करिए इसको, ऐड करने पर ये आपका आता है, आपका पक्का पक्की आ रहा है fifteen zero four point point, अच्छा इसको जब हम किए थे तो कितना आया था, ये देखिए मिस तो नहीं हुआ है ना कुछ, सिक्स एट नाइन भी आ रहा है। ओके, यहाँ पे जो है ये जो इसका क्षेत्रफल हम लोगों ने निकाला था, ओके, इसका क्षेत्रफल हम एक्यूरेट यहाँ पे लिख देते हैं फोर सिक्स एट नाइन भी यहाँ पे लिख सकते हो, ऐसे नहीं भी लिखोगे तो चलेगा क्योंकि इस दशमलव के बाद एक दो अंक दो अंक ले लेना काफ़ी होता है। ठीक है, स्क्वायर फीट ये आपका आया है। ओके, ये आपका आया है क्षेत्रफल, अब आपका कि, किसका आया है, ये आपका आया था ट्रायंगल बी डी सी का आया था। ठीक है, तो आइए अब इनको हम ऐड करते हैं जी। ऐड करने पर ये आपका आएगा, इन दोनों को ऐड करने पर ये आपका कितना आ रहा है भाई, fifteen zero four point four six eight nine square feet, square feet ये आपका एक्यूरेट आपका आया है। ठीक है, अब देखिए फर्स्ट मेथड से जो हमने बनाया था उसका आंसर कितना आया है, आप देखिएगा, इसका आंसर आया है पंद्रह पंद्रह सौ इक्यावन पॉइंट टू फाइव और इसका कितना आया है पंद्रह सौ चार point four six eight nine, कितना का डिफरेंस है। ओके, तो इस प्रकार ये जो निकला है ये आपका एक्यूरेट निकला है, एक्यूरेट ये आपका क्षेत्रफल निकला है आपके ट्रायंगल, आप, आपके chaturbhuj, chaturbhuj का। ठीक है, तो इस प्रकार आप सेकंड मेथड से ही अप्लाई करना, फर्स्ट मेथड में जो है आपका गड़बड़ हो सकता है। ठीक है, सो इस प्रकार आप इजीली जो है निकाल सकते हो किसी भी chaturbhuj का क्षेत्रफल। सो होप वीडियो आपको समझ में आ गया हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.